Good morning students, this is Akash sir. We have started the chapter number 3 electoral politics. In the electoral politics we have already learned about the why do we need a election. हमें चुनाव की क्यों आवश्यकता होती है ये हमने पढ़ लिया था और पेज नंबर टू में हमने पढ़ा था we have read what makes an election democratic. Election जो चुनाव होते हैं वो लोकतांत्रिक किस तरह से होते हैं। इसमें हमने ये भी पढ़ा था कि पाकिस्तान का एक एग्जाम्पल पढ़ा था। पाकिस्तान में 1990 1998 में टू 1999 में तख्ता पलट हुआ था। वहाँ पे जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने सत्तारूढ़ पार्टी जो कि सत्तारूढ़ पार्टी को पद से हटा के जो कि एक आर्मी के जनरल थे उस पर कब्जा कर लिया था। बाद में उन्होंने संविधान संशोधन करके जो है एक ऐसी व्यवस्था की जिसके थ्रू वहाँ पे चुनाव भी होंगे, इलेक्शन भी होंगे, प्रधानमंत्री भी चुने जाएँगे, लेकिन जो फाइनल जो डिसीजन होगा, अंतिम जो निर्णय होगा वो आर्मी के चीफ के हाथों में होगा। ठीक है, तो ऐसे देशों में जहाँ चुनाव होता है, इलेक्शन होता है और एक रिप्रेजेंटेटिव भी चुना जाता है, यानी कि एक एक प्रतिनिधित्वकर्ता भी चुना जाता है, लेकिन वहाँ पे फिर भी जो है लोकतंत्र नहीं है, डेमोक्रेट डेमोक्रेसी नहीं है, यानी पूर्ण रूप से ऐसे देशों में डेमोक्रेसी नहीं है। आज हम पढ़ेंगे is it good to have a political competition, कि पॉलिटिकल कंपटीशन होना क्यों आवश्यक है। ठीक है, यानी राजनीतिक जो कंपटीशन है वो क्यों आवश्यक है, यानी अगर चुनाव हो रहे हैं तो चुनाव में एक से अधिक पार्टियाँ जो हैं नितांत आवश्यक है। ठीक है, तो yes political competition is good for due to the following reason. निम्नलिखित कारणों से जो है पॉलिटिकल कंपटीशन आवश्यक है। पहला कारण, if there is no competition, अगर पॉलिटिकल कंपटीशन नहीं रहेगा, अगर केवल एक ही पार्टी रहेगी तो उस कंडीशन में वो जो पार्टी होगी वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो है बिल लाएगी और बिल को जो है कानून का रूप धारण करवा देगी, है ना, क्योंकि लोकसभा और राज्यसभा में उसका बहुमत रहेगा और राष्ट्रपति भी उसी का रहेगा। तो इस तरह से पॉलिटिकल कंपटीशन होना आवश्यक है, क्योंकि अगर पॉलिटिकल कंपटीशन नहीं होगा तो विपक्ष जो है उससे जो है प्रश्न नहीं पूछ पाएगा। ठीक है, विपक्ष क्यों होता है, ऑपोजिशन इसलिए होता है कि गवर्नमेंट अगर कोई भी कानून लाए तो जो विपक्ष है उससे प्रश्न पूछे, क्वेश्चन करे, है ना, इसलिए तो विपक्ष होता है। If there is no competition among several candidates, यानी कि सेवरल कैंडिडेट्स के बीच जो है कंपटीशन नहीं होगा, then the election becomes pointless, तो तो इलेक्शन जो है पॉइंटलेस हो जाएगा ना, यानी जो चुनाव है उसका कोई मतलब ही नहीं रहेगा, उसका तात्पर्य ही नहीं रहेगा। तो political leaders get motivated with the desire to do something in the political country.
पॉलिटिकल जो लीडर्स होते हैं वो मोटिवेटेड कैसे होते हैं, ठीक है, उत्साहित कैसे होते हैं? With a desire to do something, एक इच्छा होती है, डिज़ायर मतलब होता है एक इच्छा। किसकी इच्छा होती है? To do something in the in their political country, ठीक है। उनके अंदर एक इच्छा होती है कि वे देश के लिए कुछ करें और पॉलिटिकल कंट्री मतलब जो राजनीतिक जो देश हैं उनके लिए कुछ करें। It provides incentives to the political leaders and their parties. क्या प्रोवाइड करते हैं? Incentives to the political leaders, ठीक है। कंपटीशन जो होते हैं, जो पॉलिटिकल कंपटीशन होते हैं, वे क्या प्रोवाइड करते हैं? इंसेंटिव्स, ठीक है, to the political leaders and the parties. अब है इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज। कॉन्स्टिट्यूएंसी मतलब होता है निर्वाचन क्षेत्र, ठीक है। अब एक ज़िले में एक निर्वाचन क्षेत्र हो सकता है लोकसभा चुनाव की दशा में, ठीक है। और जब विधानसभा के चुनाव होंगे in the condition of legislature assembly, तो एक से ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। तो जो है अगर हम पहले ले लें कि एम पीज़ के चुनाव हो रहे हैं, मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट के चुनाव हो रहे हैं, तो एक ज़िले में एक एमपी चुना जाएगा, मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट, जो कि लोकसभा का क्या होगा, सदस्य होगा, ठीक है। तो उसकी वो जो जहाँ से वो चुना गया है वो होगी उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी, निर्वाचन क्षेत्र, ठीक है। अब विधानसभा के पक्ष में लेते हैं, यानी जी यानी कि लेजिस्लेचर। लेजिस्लेचर जो है एक ज़िले में एक से ज़्यादा लेजिस्लेचर हो सकते हैं, ठीक है, जो भी उसका जो है निर्वाचन क्षेत्र होगा। तो लेजिस्लेचर में होता क्या है कि एक कैंडिडेट चुना जाता है, जिसे मैंने बताया था कल एमएलए। एमएलए होता है member of the legislative assembly, full form है इसका, यानी कि विधानसभा का सदस्य एमएलए हो गया। एमएलए अपने में से जब कोई पार्टी जो है मेजोरिटी में आ जाती है, ठीक है, बहुमत में आ जाती है, तो वे अपने में से एक लीडर को चुनते हैं और वही मुख्यमंत्री चीफ मिनिस्टर होता है, ठीक है। तो इस तरह से कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है निर्वाचन क्षेत्र आपने समझा। अब इसके बारे में रीडिंग कर लेते हैं। Our country is divided into different areas. हमारी कंट्री जो है विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों में विभाजित है। टू कंडक्ट द इलेक्शन, यानी कि चुनाव करवाने के लिए। This is called as electoral constituency, इसे इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं, निर्वाचित क्षेत्र कहते हैं। Voters elect one representative living in an area. जो वोटर्स होते हैं, जो मतदाता होते हैं, वे एक प्रतिनिधित्वकर्ता को चुनते हैं अपने एक निश्चित क्षेत्र से, ठीक है।
तो इसको आप ऐसे समझना, इसको आप एक बुक की तरह मत समझो। अभी चुनाव आने वाले हैं तो आप जहाँ पे रह रहे हो वहाँ पे कैंडिडेट आ रहे होंगे प्रचार करने के लिए। तो ये देखिए कि अभी विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं कि लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं उत्तर प्रदेश में, ठीक है। तो अभी विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं, यानी कि इलेक्शंस आर लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर के लिए हो रहे हैं, विधानसभा के लिए हो रहे हैं, ठीक है। तो आपके यहाँ भी आ रहे होंगे कैंडिडेट, तो आपकी कौन सी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, आप किस निर्वाचन क्षेत्र में रहते हैं, वो मुझे कमेंट करके भेजिए कि हाँ जी सर हम इस निर्वाचन क्षेत्र में रहते हैं, ठीक है। या आप जो है अनूपशहर निर्वाचन क्षेत्र है आपका, या शिकारपुर निर्वाचन क्षेत्र है, या डिबाई, अगर आप बुलंदशहर जिला के हो, ठीक है। ऑब्वियसली आप बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट में ही हो क्योंकि आपका स्कूल भी बुलंदशहर में ही पड़ता है। तो आप किस कॉन्स्टिट्यूएंसी में हो ये बताइए, और वहाँ के उम्मीदवारों का नाम जो है कमेंट करके बताइए। फॉर लोकसभा, अब हम लोकसभा के पक्ष में लेते हैं। The country is divided into 543 constituency. तो ये देखो, ये इंपॉर्टेंट है। जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, भारतीय संविधान है, उसमें ये वर्णित है कि लोकसभा में जो मैक्सिमम सीटें हैं वो पाँच सौ बावन हो सकती है, है ना। 552 सीटें हो सकती हैं लोकसभा में, ठीक है। यानी पाँच सौ बावन जो मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट हैं वो चुने जा सकते हैं। लेकिन वर्तमान में जो है 543 कॉन्स्टिट्यूएंसी हैं, ठीक है। यानी वर्तमान में 543 मेंबर ऑफ द पार्लियामेंट यानी लोकसभा सदस्य चुने जाते हैं, ठीक है। लेकिन जनवरी 2020 में, जनवरी 2020 में एक संविधान संशोधन किया गया, ठीक है, जिसके द्वारा जो दो एंग्लो इंडियन जो सदस्य राष्ट्रपति चुनता था, ठीक है, जो दो एंग्लो इंडियन मेंबर जो राष्ट्रपति इलेक्ट करते थे, नॉट सेलेक्ट करते थे, not elected, okay, there is a difference between elected and selected. Elected means a person who is directly elected by the by the voters, but selected means a person who is directly selected by a president और एनी और एनी पार्टी। यानी सेलेक्टेड मतलब होता है एक व्यक्ति जिसको चुन लिया गया है, मत नहीं दिए गए हैं, डायरेक्टली चुन लिया गया है। तो जो एंग्लो इंडियन सदस्य हुआ करते थे उनको राष्ट्रपति चुनते थे, ठीक है। तो दो एंग्लो इंडियन सदस्य को राष्ट्रपति चुनते थे, कहाँ के लिए? लोकसभा के लिए। तो जो जनवरी 2020 में जो संविधान संशोधन किया गया, अब जो है एंग्लो इंडियन सदस्य नहीं चुने जा सकते, इसलिए अब जो है मैक्सिमम लोकसभा में 550 जो है सीटें हो सकती हैं, यानी 550 जो हैं लोकसभा सदस्य चुने जा सकते हैं, ठीक है। एंग्लो इंडियन सदस्य क्या होते हैं? एंग्लो इंडियंस मतलब जिस जिनकी माँ इंडिया हो, इंडियन हो और पिताजी जो हैं, फादर जो हैं विदेशी हो, ठीक है, अथवा इसका उल्टा समझ लीजिए। तो आगे चलते हैं।
Representative elected from each constituency are called the member of the parliament. ठीक है, Each state is divided into a specific number of assembly constituency. ठीक है, प्रत्येक जो स्टेट है वो डिवाइड होता है, विभाजित होता है एक निश्चित किसमें, निर्वाचन क्षेत्र में, assembly constituency. And the representatives elected here is called the member of legislative assembly. Member, और यहाँ से जो रिप्रेजेंटेटिव प्रतिनिधित्वकर्ता जो चुना जाता है इसको कहते हैं member of the legislative assembly. ठीक है, जैसे उत्तर प्रदेश में अभी विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं तो यहाँ से एमएलए चुने जाएंगे। तो इतना आपको करना है, ठीक है। बाकी जो मैंने कमेंट बॉक्स करने के लिए जो आपको होमवर्क दिया है आपको वो बताना है, प्लस आपको ये भी बताना है कि उत्तर प्रदेश में जो है कितनी जो है एमएलए चुने जाते हैं, ठीक है, या मैक्सिमम कितने जो है लेजिस्लेटिव असेंबली में कितने मेंबर हो सकते हैं मैक्सिमम यूपी में, only UP. Thank you very much.